Hello students, welcome back to my YouTube channel PROF.SHUBHAM TIWARI, जहां पे प्रोवाइड होता है हमारे कॉमर्स क्लास वाले बच्चों के जितने भी आपके सब्जेक्ट होते हैं उसके syllabus, paper pattern and most important questions की वीडियो बात करने वाले हैं। SYBCom class semester 4 syllabus and paper pattern, और इसमें एक और चीज़ आप ऐड कर दो एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स की बात आज के क्लास में ही कर देंगे। कौन कौन से टॉपिक्स आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बन सकते हैं या फिर कितने चैप्टर्स की प्रैक्टिस आप कर लो सबसे बेस्ट हो जाएगा। Compare to sem third semester 4 का बिजनेस इकोनॉमिक्स अगर आप में से सजेशन चाहते हो तो सबसे मीन्स काफ़ी आसान है, काफ़ी आसान टॉपिक्स बनते हैं एंड नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी आपके यहाँ पे काफ़ी कम देखने मिलेंगे। तो चलिए सीधा चलेंगे सिलेबस पे। पहले सिलेबस 4 यूनिट में डिवाइड होता है, जबकि unit number 1 role of government in an economy, ये पहला यूनिट है, ध्यान रखना ये पहला यूनिट है। क्लियर? पहले यूनिट में 3 चैप्टर्स हमारे निकल के आ रहे हैं, role of government in an economy, public finance, next है principle of maximum social advantage, last है एफिशिएंसी मार्केट एंड गवर्नमेंट का कॉन्सेप्ट। अब यहाँ पे ध्यान रखना कि अगर कोई भी आप लोग SYBCom class में हो, अगर नंबर ऑफ क्वेश्चंस के बेस पे हर एक बच्चे को पता है कि सर जो पेपर पैटर्न सेट होने वाला है, एक क्वेश्चन आपका यहाँ से रहने वाला है, एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाएगा, एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाएगा, एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाएगा। तो कॉमन सी बात है कि नंबर ऑफ क्वेश्चन जरा देख लेते हैं भाई, 3 4 प्लस 3 टोटल 10 क्वेश्चन है। अगर मैं एनालिसिस करके भी दूंगा तो 4 से 5 क्वेश्चन, 5 तो देना पड़ेगा कम से कम। तो वैसे भी अगर 3 प्लस 3 का सिलेक्शन ले लेता हूँ 6 क्वेश्चन, तो 100% एक सिक्योरिटी हो जाती है, मीन्स मार्क्स अपने सिक्योर हो जाते हैं कि 2 क्वेश्चन हमारा कवर हो जाएगा। अगर मैं ये 6 क्वेश्चन कर लेता हूँ तो कितने क्वेश्चन कर लेता हूँ, तो 6 क्वेश्चन कर लेता हूँ तो इसमें कोई रिस्क नहीं है। मतलब यहाँ से कंपलसरी टॉपिक बनने वाले हैं आपको एग्जाम में, मीन्स आपके एग्जाम में देखने मिलेगा। कितने 6 क्वेश्चन किया और ये आपका यूनिट 1 से जो भी लॉन्ग आंसर था वो कवर हो गया। क्लियर है, 20 मार्क्स क्लियर हुआ। यूनिट 2 की जब बात करते हैं तो यहाँ पे भी जरा ध्यान दो, यूनिट नंबर 2 और यूनिट 2 में जब भी जब आप देखते हो 4 5 6 तीन ही टॉपिक है। इसका मतलब है कि यहां से एक क्वेश्चन बनेगा, यहाँ से एक क्वेश्चन बनेगा और यहाँ से भी एक क्वेश्चन बनेगा। तो यहाँ पे रिटर्न आपका पास वही ऑप्शन आता है, बट यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चन जब आप देखते हो, पहले में छः है, सेकंड में दो है, थर्ड में पाँच है। तो मैंने सजेशन दिया भाई दो क्वेश्चन वाला सबसे पहले पिक करो, shifting of tax burden, clear है। एंड उसके बाद कोई भी एक पिक करो, चाहे फोर पे जा सकते हो या फिर सिक्स पे जा सकते हो। फोर, चैप्टर फोर, उसको आप जब हर एक कॉन्सेप्ट आपके लिए काफ़ी आसान है, उसको जब रीड करते हो, क्योंकि आपने इसके पहले भी ये कॉन्सेप्ट आपने पढ़ा है या फिर सुना है, टैक्स के बारे में है, डायरेक्ट टैक्स क्या होता है, इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है, सोर्सेस ऑफ publicrevenue क्या होता है, भाई कंप्लीट कॉन्सेप्ट वही पे चलते। तो मुझे लगता है कि आपको ये फोर एंड फाइव पे चलना चाहिए, मतलब दो पे जाना चाहिए। अगर क्वेश्चन नंबर आप टोटल काउंट करोगे एट क्वेश्चन है, क्लियर है। नेक्स्ट यूनिट थ्री, अब यूनिट थ्री एंड फोर में एक छोटा सा प्रॉब्लम आ रहा है कि यहाँ पे चैप्टर्स थोड़े से बढ़ जा रहे हैं, मतलब चार चार चैप्टर्स दे के रखे हैं। जैसे पहला publicexpenditure canon classification and effect, कितने क्वेश्चन देखने मिल रहे हैं? तीन question. Next growth of publicexpenditure, कितने क्वेश्चन देखने मिल रहे हैं? दो क्वेश्चन देखने मिल रहे हैं। नेक्स्ट है publicexpenditure and social welfare, कितने क्वेश्चन है? दो क्वेश्चन है। लास्ट है publicdebt, तीन क्वेश्चन है। अब एक डाउट बच्चों को क्रिएट हो सकता है, सर यहाँ पे दो क्वेश्चन था बट आपने यहाँ पे थ्री क्वेश्चन वाले टॉपिक को पिक किया है क्योंकि publicdebt काफी इंपॉर्टेंट है, हर साल पेपर में बना है यहाँ से क्वेश्चन, इसलिए मैंने publicdebt को रखा है चैप्टर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से कि भाई ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एक क्वेश्चन आपको बन सकता है और 90% कॉलेज में बनेगा भी, क्योंकि कुछ एक्सेप्शनल कॉलेज होते हैं तो उनको इग्नोर करता हूँ मैं कि मतलब उनके यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट सेटअप करते हैं, बट 90% कॉलेज में publicdebt से क्वेश्चन बनेगा, 100% बनेगा। ग्रोथ ऑफ publicexpenditure से भी क्वेश्चन बनेगा एक क्वेश्चन। बट यहाँ पे अपने को अगर चैप्टर बेस पे जा रहे तो एक कोई और एक चैप्टर पिक करना पड़ेगा, और अगर चैप्टर बेस पे जा रहे हो तो मैं सेवन को सेलेक्ट करूंगा कि आप ये सेलेक्ट करो। इन केस, इन केस अगर किसी के कॉलेज में यहाँ दो से ना बन के हो सकता है सेवन एट नाइन कर दे, हो सकता है भाई नाइन टेन एट कर दे, एट किया तो बेस्ट है, अदरवाइज ऐसा कर दिया तो फिर कि मतलब नाइन टेन एंड सेवन, अब इससे ज़्यादा डिफरेंट तो नहीं कर सकते, यही कर सकते, तो इससे बेस्ट है सेवन एट टेन कवर करेंगे तो भी हो जाएगा। अगर मैं क्वेश्चन भी काउंट करता हूँ three plus three six plus two total eight question बनते हैं। कितने क्वेश्चन बन रहे हैं यहाँ पे भी? एट क्वेश्चन बन रहे हैं। क्लियर है? चलिए जरा यहाँ पे यूनिट नंबर फोर की बात कर लेते हैं। fiscalpolicy चार क्वेश्चन दिख रहा है, types of fiscalpolicy three question दिख रहा है, types of budget and concept of deficit का कॉन्सेप्ट है पांच क्वेश्चन है, लास्ट है इंटर गवर्नमेंटल फिस्कल रिलेशंस तीन क्वेश्चन दिख रहा है। कितने टॉपिक्स मैंने इंपॉर्टेंट में रखे हैं? पहला तो यहाँ से भाई एक क्वेश्चन पूछा जाता है, इधर से भी एक, बट फिर वही प्रॉब्लम सर रिस्क बन सकता है। और अभी हमारे पास एक इनफ टाइम है इकोनॉमिक्स पे एक अच्छा स्कोर करने के लिए और 100% अपना पेपर कवर करने के लिए। तो रिस्क जब नहीं चाहिए तो एक चैप्टर कोई और ऐड करो, तो मैं चैप्टर नंबर 11 को ऐड करूंगा क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चन भी कम है और वहां से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। टोटल अगर क्वेश्चन पूरा क्वेश्चन काउंट करता हूँ तो फोर प्लस थ्री हो गया सेवन, सेवन प्लस थ्री हो गया टेन, कितने क्वेश्चन हो गए, दस क्वेश्चन हो गए। अब ये जो मैंने question base means, uh, important chapters के बेस पे रखा है, पहले टोटल क्वेश्चन काउंट करते हैं कितने क्वेश्चंस टोटल हमारे सिलेबस में हुए हैं, काउंट कर लो जरा। फोर प्लस थ्री हो गए सेवन, सेवन प्लस थ्री हो गए total, uh, ten, ten plus five हो गए फिफ्टीन, फिफ्टीन, फिफ्टीन में ये काउंट कर लो, ये हो गया फिफ्टीन प्लस फाइव हो गया twenty, twenty plus three plus two five, twenty five, twenty five में ऐड कर दो आप five thirty, thirty six, thirty eight, thirty eight में आपके यहाँ पे टेन हो गए, forty eight, total forty eight questions हुए हैं आपके सिलेबस में, फोर्टी एट क्वेश्चंस टोटल बने हैं। ठीक है, मैंने प्रॉपर काउंट करके लिखा है कि हर एक टॉपिक से कितना है। अब अगर चैप्टर बेस पे जा रहे हो कोई रिस्क नहीं है, ध्यान रखना, मैंने वर्ड मेंशन किया, नहीं तो बच्चे बोले, काफ़ी बच्चे बोलते हैं सर और क्वेश्चन शॉर्ट चाहिए, पहले सुन लो समझ लो कि अगर मैं कोई रिस्क नहीं चाहिए, हंड्रेड परसेंट अपना पेपर कवर करना है तो कितने क्वेश्चन काउंट किए, सिक्स पहले में, एट सेकेंड में, एट प्लस सिक्स कितना हो जाता है फोर्टीन, फोर्टीन प्लस एट कर लो कितना हो जाता है, fourteen plus eight I think fourteen plus eight twenty two, twenty two plus ten कितना हो गया थर्टी टू, कितना हो गया थर्टी टू। और यहाँ पे टोटल कितने क्वेश्चन थे, तो अगर आप चैप्टर बेस पे जा रहे हो तो कितने क्वेश्चन हो रहे हैं, थर्टी टू क्वेश्चन हो रहे हैं। बट यहाँ पे ध्यान रखना मैंने वर्ड मेंशन किया भाई, नो रिस्क, एक परसेंट का भी रिस्क नहीं है और हंड्रेड परसेंट आपका पेपर कवर हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट पेपर कवर हो जाएगा। क्लियर है कि नहीं? बट बच्चों की डिमांड है कि सर क्वेश्चन और शॉर्ट हमें चाहिए, मतलब और इंपॉर्टेंट आप जो दे सकते हो पॉसिबल है वो क्वेश्चन आप लेके आओ, तो उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो लाऊंगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ये तो आपका सिलेबस पेपर पैटर्न जहाँ पे मैंने एक चैप्टर्स का भी हिंट दे दिया, बट जब मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी दूंगा तो ध्यान रखना वहां पे जो क्वेश्चंस बनेंगे वो twenty four to twenty five question, अब उससे ज़्यादा शॉर्ट्स नहीं होगा, क्योंकि ऑब्जेक्टिव ये भी है कि जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ तो वो कम से कम नाइन्टी परसेंट प्लस कॉलेज में हमारे आ जाना चाहिए और उतने मार्क्स कवर कर देना चाहिए। इसलिए twenty four to twenty five questions, maximum twenty five लिखा है, हो सकता है प्रॉपर एनालिसिस करने के बाद वो ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव के बीच में हो सकता है, कुछ भी नंबर्स हो सकते हैं। अभी एग्जैक्ट मैंने प्रॉपर नोट्स मीन्स कहीं प्रिपेयर नहीं किया अभी तक, तो आपको ये एक हिंट मिल गया यहाँ से अभी से आइडिया कि अगर चैप्टर बेस पे जा रहे हो तो जैसा भी आपको डिपेंड मीन्स टाइम बचेगा, अगर अभी से प्रिपरेशन कर रहे हो तो मेरा सजेशन है थर्टी टू पूरा प्रॉपर कर लो, कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम ही नहीं आएगा। बट अगर नहीं है सर तो उतना टॉपिक्स नहीं करना चाहते हम लोग, तो सिमिलर ये टॉपिक्स ये क्वेश्चन सीधा प्रैक्टिस आपको करना है। जो पेपर पैटर्न है, पेपर पैटर्न थोड़ा सा ध्यान दो इधर, इंपॉर्टेंट।
पेपर आप लोग का सीधा इंटरनल तो आप लोग को होता नहीं bcom क्लास को, 100 मार्क्स का पे, का पेपर रहेगा। और क्वेश्चन नोट में लिखा है अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चंस, हर क्वेश्चन कवर करना है। All questions carry equal marks cover करते हैं। Attempt any two questions out of 3 in each of question number 2, 3, 4 and 5। अब यहाँ पे जरा ध्यान दो, क्वेश्चन नंबर 1 जो रहेगा, क्वेश्चन नंबर 1 आपका है ऑब्जेक्टिव्स। ऑब्जेक्टिव्स में पहला ध्यान रखना कॉन्सेप्ट पूछे जाते हैं आपको, यही सबसे बड़ा रीजन है जो सेम थर्ड में काफ़ी बच्चों को केटी लगा था, तो वो टेंशन अभी दूर कर दो। सेम 4 में कंपेयर टू सेम थर्ड मैंने बताया कॉन्सेप्ट काफ़ी आपके इजी हैं, आप टॉपिक जब रीड करोगे या पढ़ना चालू करोगे तो समझ में आएगा। तो प्रिपरेशन स्टार्ट करना, तैयारी स्टार्ट करना, और स्टार्ट कहाँ से करोगे, मेरा सजेशन रहता है क्वेश्चन नंबर 2 3 4 5 पे आपको फोकस रखना है। कितना, 2 3 4 5। यहाँ पे ध्यान रखना, एक पैटर्न मैंने ज़्यादा लिख दिया है, ऐसा मेरे को लग रहा है। ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी ट्वेंटी चार ही है, तो ये वाला गलत लिखा है, 6 क्वेश्चन नहीं है, इसे ध्यान रखना है, मैं पीडीएफ बाद में चेंज कर दूंगा। कितने हैं देखो इधर, मॉडल 1 2 3 एंड 4, क्लियर है? क्लियर है कि नहीं? 4 हैं जो अभी से बच्चे, अ, मीन्स प्रैक्टिस करना स्टार्ट करेंगे तो वो कॉमन है कि स्टार्ट से करना, मतलब मॉडल 1 के जो क्वेश्चन है वो कवर करो कंप्लीट, उसके बाद 2 पे आओ, फिर थर्ड पे आओ, फिर 4 पे आओ। क्लियर है कि नहीं? लाइन टू लाइन चलना है। अगर सबसे आसान पूछोगे सर कौन सा यूनिट बनता है, तो ये सेकंड आसान बनता है, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से सेकंड आसान बनता है। फिर आप फर्स्ट पे जा सकते हो, नेक्स्ट आप थर्ड पे जा सकते हो, लास्ट वाले पे, एंड इस तरीके से। पर सजेशन है अभी इनफ टाइम है, स्टार्टिंग से प्रैक्टिस करो, ज़्यादा बेस्ट हो जाएगा। 3 क्वेश्चन दिए जाएंगे, 2 क्वेश्चन कवर करने, मतलब टेन टेन मार्क्स का आपका रहेगा। कितने नंबर का रहने वाला है भाई? 10 मार्क्स का रहेगा। कितने का रहेगा? 10 मार्क्स का रहेगा। क्लियर है? 10 मार्क्स का आपका टॉपिक आएगा, 2 क्वेश्चन कवर करने हैं, 3 में से एक ऑप्शन आपको देखने मिलेगा। क्वेश्चन नंबर 1 की अब लास्ट में बात करना कि कॉन्सेप्ट आपको पूछा जाएगा और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। कॉन्सेप्ट में एनी 5 आउट ऑफ 8, 8 सिंपल सा बेसिक सा वर्ड लिखा रहेगा, उसमें से आपको 5 कवर कर लेना है, 5 कवर करना है, 3 ऑप्शनल में आपको दिखेंगे 10 मार्क्स का, ये 10 मार्क्स का रहेगा और 10 का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेगा, 10 प्लस 10 हो गए 20, बाकी रिमेनिंग यहाँ से 80 मार्क्स। तो इकोनॉमिक्स में जब आप कवर करोगे क्वेश्चन नंबर 2 से लेके 5 तक के जो ये है, मतलब ये 80 मार्क्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं आपका इको में स्कोर करने के लिए। इकोनॉमिक्स में स्कोर की मैं बात कर रहा हूँ सिर्फ, अदरवाइज सिर्फ पासिंग की बात करना है तो वैसे पासिंग की बात स्टार्टिंग से ना करो तो ज़्यादा बेस्ट है। बट पासिंग की जब आप बात करते हो तो कम से कम आपको, मैं बात करूँ 50 मार्क्स का पेपर आपको लिख के आना पड़ेगा, 50 मार्क्स का कम से कम बता रहे हैं। तो उसमें आप सजेशन यही है भाई 20 इधर से 20 इधर से, क्योंकि ये दोनों आसान से टॉपिक हमारे लिए बनते हैं। बाकी उसके बाद आपके ऊपर डिपेंड है, 10 मार्क्स आप कहीं से भी सेलेक्ट कर लेना। क्लियर है? I hope clear concept होगा।
किसी बच्चे को स्क्रीनशॉट लेना है या फिर नोट करना है, जो भी करना होगा आप कर सकते हो। वैसे रेगुलर क्लास वाले बच्चे जिन्होंने पहले से ही बुक ले लिया होगा। क्लियर है? I hope business economics 4 SYBCom Sem -4 का जो सिलेबस एंड पेपर पैटर्न का जो कॉन्सेप्ट है, जो वीडियो था, वो बच्चों को समझ में आया होगा। फिर भी किसी बच्चों को बिजनेस इकोनॉमिक्स के रिगार्डिंग कोई डाउट, कोई कन्फ्यूजन अगर क्रिएट होता है तो नीचे कमेंट में ऐड करो, या फिर कॉन्सेप्ट क्लियर है, वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती है तो वीडियो को लाइक करना है और जितना ज़्यादा पॉसिबल हो सके चैनल का लिंक हमारे कॉमर्स सेक्शन वाले बच्चों को जरूर शेयर करें, चाहे F Y S Y T Y master 1 and part 2 वाले बच्चों को शेयर करते रहो ताकि उनको भी इस चैनल से बेनिफिट्स मिलता रहे। तो चलिए मिलेंगे अगली क्लास में, जहाँ पे बातें करने वाले हैं आप लोगों का जो रिमेनिंग सब्जेक्ट बच गए हैं उसके सिलेबस एंड पेपर पैटर्न के बारे में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।